नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर शालिनी अग्रवाल। मैं एक गायनेकोलॉजिस्ट हूँ और इस फील्ड में मोर देन ट्वेंटी इयर्स से प्रैक्टिस कर रही हूँ। करंटली मैं क्लाउड नाइन हॉस्पिटल पटपड़गंज दिल्ली में प्रिंसिपल कंसल्टेंट हूँ और मेरी अपनी clinic Aaradhya mother and child care Shipra Sun City Indirapuram Ghaziabad में है। आज मैं आपके सामने बात करने वाली हूँ एक कंडीशन जिसे हम कहते हैं Pelvic floor prolapse, इसके बारे में। इसका सिंपल से शब्दों में अर्थ है बच्चेदानी का नीचे खिसक आना। फॉर्चुनेटली आजकल ये प्रॉब्लम पहले के निस्बत थोड़ा सा कम हो गई है। पहले हम इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के केसेस बहुत सारा, बहुत ज़्यादा देखा करते थे। आपने सुना होगा जैसे आपसे बड़े लोग या दादी या नानी या कुछ ऐसे लोग, बूढ़े लोग, उनके बारे में सुना होगा कि उन्होंने कभी कंप्लेन किया होगा कि शरीर नीचे के रास्ते से खिसक आता है। इसी को कहते हैं पेल्विक ऑर्गन प्रोलैप्स। इसके होने के कारण तो बहुत सारे हैं, हमारे अपने शरीर की बनावट, हमारा अपना कनेक्टिव टिश्यू किस प्रकार का है, और साथ-साथ में ये होता है उन केसेस में जहाँ पे डिलीवरी के समय औरतें बहुत ज़्यादा पुश करते हैं नीचे की तरफ और उसके बाद धीरे-धीरे इन अंगों में शिथिलता आने लगती है और वो धीरे-धीरे खिसक के नीचे आने लगते हैं। साथ-साथ और प्रॉब्लम्स होती हैं जैसे जिनको बहुत ज़्यादा खांसी की शिकायत है या जो बहुत ज़्यादा वज़न उठाते हैं, बहुत ओबेसिटी है, जहाँ पर भी पेट के अंदर का प्रेशर बढ़ता है वो धीरे-धीरे हमारे पेल्विक ऑर्गन्स को यानी कि हमारे यूट्रस को नीचे की तरफ खिसकाना शुरू कर देता है। नीचे खिसक आने के कारण अपार्ट फ्रॉम द फैक्ट कि ये बहुत अनकंफर्टेबल है, बहुत स्ट्रेन फील करती हैं औरतें, उनको पीठ में दर्द रहता है और साथ-साथ में डिस्चार्जेस बहुत होते हैं। उसके साथ-साथ उनको दिक्कतें कई बार आती हैं पेशाब और लैट्रिन यानी यूरिन और मोशन को भी सही तरीके से पास करने में, सही तरीके से पूरी तरह से खाली नहीं होता, पूरी तरह से ठीक से कर नहीं पाते, स्ट्रीम ठीक नहीं होती है, बचा रह जाता है, रिपीटेड इन्फेक्शंस होते हैं, इस प्रकार की मल्टीपल प्रॉब्लम्स होती हैं। तो आइए जानते हैं कि इसका प्रिवेंशन क्या है और इसका ट्रीटमेंट क्या है। प्रिवेंशन यानी कि कैसे हम ये पर्टिकुलर प्रॉब्लम होने से बचा सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तब इस प्रॉब्लम के होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। हालांकि कुछ यंग वुमेन में भी ये प्रॉब्लम आती है पर वो बहुत कम होता है। ज़्यादातर उम्र बढ़ने के बाद और आफ्टर आपकी नॉर्मल या वजाइनल डिलीवरीज होती हैं उसके बाद ये दिक्कतें होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इसके लिए ज़रूरी होता है डिलीवरी के समय पे सही और उचित देखभाल होना, डिलीवरी एक अच्छे इंस्टीट्यूशन में, हॉस्पिटल बेस्ड इंस्टीट्यूशंस में ही डिलीवरी होना, जैसे कि पहले घरों में भी बच्चे हो जाते थे, होने के लिए तो हो जाते थे, परंतु आगे के लिए औरतों को इस प्रकार की समस्याओं को झेलना पड़ता था। तो सही समय पे सही तरीके से पुश करना, डिलीवरी के समय में उनका सही सपोर्ट मिलना नीचे के हिस्सों को, ये सारी प्रॉब्लम्स होने से काफ़ी हद तक हमें बचाता है। एंड ऑफ कोर्स छोटी फैमिलीज़ होना।
रिपीटेड और बार बार डिलीवरी होने के बाद भी इस प्रकार की प्रॉब्लम बढ़ती है। जिनको खांसी की बीमारी है या क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन है, जिनको बहुत ज़ोर लगाना पड़ता है नीचे, वो भी देखेंगे कि इस प्रकार की प्रॉब्लम्स और बढ़ती जाएंगी। तो इनका सही समय रहते सही उपचार कराना ये भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। और क्या करें यदि आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ स्ट्रेन लगता है और शरीर नीचे खिसकने लगा है? शुरुआत के समय में अगर केवल पूरी तरह से बच्चेदानी नीचे बाहर नहीं आई है, केवल थोड़ा सा ही अपनी जगह से खिसकी है, तो कुछ तरह की एक्सरसाइजेज होती हैं जिन्हें हम कीगल्स एक्सरसाइजेज कहते हैं, जिनको करने से हम नीचे के शरीर को टाइटन अप कर सकते हैं और इस प्रकार की प्रॉब्लम को कुछ हद तक रोक सकते हैं। परंतु इन एक्सरसाइजेस को सही तरह से समझना ज़रूरी है। नीचे के कैसे हिस्से की एक्सरसाइज करनी है, टाइट करना है, लूज़ करना है, कितना बार करना है, ये आपको एक प्रोफेशनल से जाके ज़रूर समझ लेना चाहिए और फिर रिलीजियसली करना चाहिए। यदि आप ये एक्सरसाइजेस दिन में सौ बार आ, आ, कम से कम तीन महीने तक करेंगे तो आप डेफिनेटली नोट करेंगे कि इस प्रकार की प्रॉब्लम आपकी कम हो जाएगी। और अगर बाहर निकल ही आता है शरीर तो फिर ज़्यादातर इसमें ऑपरेशन ही एक रास्ता रह जाता है, जिसमें नीचे के हिस्से से बच्चेदानी को निकाल के और नीचे के शरीर को टाइट कर दिया जाता है। कुछ और कंजर्वेटिव ऑपरेशंस भी होते हैं, पर वो हम यंग औरतों में जिनमें बच्चेदानी को प्रिजर्व करने की ज़रूरत है उनमें उनको किया जाता है। तो इस बाकी अगर हम समय रहते इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए सचेत रहेंगे, हमें लगता है कि नीचे हमें ज़्यादा दबाव लग रहा है, ज़्यादा प्रेशर लग रहा है और समय रहते हम उसका ट्रीटमेंट कराएंगे, डिलीवरी के समय में सही हम प्रिकॉशंस लेंगे तो इस प्रॉब्लम से हम बच सकते हैं। बहुत ही बूढ़ी औरतों में जिनमें ऑपरेशन की संभावना आ, मुश्किल होती है, जिनके लिए ऑपरेशन करना खतरे की बात होती है, उनमें भी कुछ छल्ला या पेसरी नाम की एक चीज़ होती है जिसको नीचे से डाल दिया जाता है अंदर, जो कम से कम शरीर को अपनी जगह पे रोक के रखता है। पर ये एक बहुत परमानेंट सोल्यूशन नहीं है, ये केवल उस सिचुएशन में किया जाता है जहाँ पे ऑपरेशन कराना मुश्किल है किसी के लिए। तो यही है तरीके इससे बचाव करने के और इसके प्रति सचेत रहने के। आशा करती हूँ कि आप इसके बारे में अच्छे से समझ के अपने आप को बचा पाएंगे। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़रूर लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपके कोई सवाल हैं तो उन्हें कमेंट बॉक्स में ज़रूर ड्रॉप करें, जिससे कि आपको इससे और बेहतर कंटेंट देखने को मिलता रहे। Thank you.